कैसे हैं दोस्तों, मैं हूं बिलाल, हम सीख रहे हैं Next.js 13। तो चलें शुरू करते हैं। पिछली वीडियो में हमने dynamic राउट्स बनाए थे और पेजेस, पेजेस के ऊपर dynamic तरीके से अपने डेटा को render किया था। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो पेजेस होते हैं, जो render होते हैं, वो दो तरह से render होते हैं। एक होते हैं static और दूसरे होते हैं dynamic पेज। इन दोनों में फ़र्क क्या है और इन दोनों में कहाँ कहाँ ज़-, ज़रूरी है और इनकी क्या मिसालें हैं, इस पे आज हम डिस्कस करते हैं। इससे पहले हम अपनी ऐप को चलाते हैं और देखते हैं जो हमने काम किया था वो हमें उसी तरह से विजिबल है। तो मैं अपनी रेपो को ऑन करता हूँ, server को ऑन करता हूँ और इसे एक्सेस करते हैं और देखते हैं क्या हमें बिल्कुल चीज़ें नॉर्मल नज़र आ रही है, जिस तरह हमने लास्ट वीडियो में की, लास्ट वीडियो में प्रैक्टिस की थी। ठीक है, हमारी रेपो बिल्कुल इसी तरह है। मैं प्रोडक्ट्स पे जाता हूँ तो यहाँ पे हमें डेटा मिल जाता है और इसी तरह मैं किसी इंडिविजुअल प्रोडक्ट में जाता हूँ तो वहाँ भी हमें डेटा मिल जाता है। अब हम अपने कोड पे अगर आ जाएं तो यहाँ पे हम कहाँ पे हैं, प्रोडक्ट्स के अंदर प्रोडक्ट में, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट्स के अंदर प्रोडक्ट, सॉरी, प्रोडक्ट्स के अंदर प्रोडक्ट की पेज डॉट टी एस एक्स, ठीक है ना, हम यहाँ पर आ जाते हैं। बाय डिफॉल्ट जो है ये पेज static होता है। अब पहले static पेज क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा थ्योरी है, उसके बाद हम इसको देखते हैं कि किस तरह हैंडल करते हैं। Static पेज उसको कहते हैं जब हमारी किस, अ, रेपो किसी पे, अ, डिप्लॉय होती है क्लाउड के ऊपर तो उस वक्त बिल्ड बनती है। अगर आपने हमारी, अ, डिप्लॉयमेंट वाली है ना वीडियो देखी हो तो उसमें जब वर्सल पे रेपो को हम अपलोड करते हैं, डिप्लॉय करते हैं, तो उस वक्त बिल्ड बनती है। तो जब बिल्ड बन रही होती है तो जितने भी static पेज होते हैं वो उसी वक्त जनरेट हो जाते हैं। तो उसका क्या फ़ायदा होता है कि जैसे ही वे-, वेबसाइट डिप्लॉय हो जाती है तो ऑलरेडी वहाँ पे पेज बने होते हैं, तो उसे लोडिंग की ज़रूरत नहीं होती, वो फ़ौरन से कर सामने आ जाते हैं और विजिबल हो जाते हैं, जैसे अभी हो रहा है। लाइक हम प्रोडक्ट के ऊपर अगर जाएं और मैं किसी में भी जाऊं तो उसे लोडिंग की ज़रूरत नहीं, वो फ़ौरन स्विच हो रहा है। जबकि ये डेटा से dynamic बने हुए हैं, बट ये फ़ौरन से स्विच हो रहा है क्योंकि ये स्टैटिकली बने हुए हैं, ऑलरेडी, ऑलरेडी जनरेट हैं। और इसकी अच्छी मिसाल ये है कि जो ब्लॉग वेबसाइट होती हैं वो आमतौर पर static पेज बनाती हैं, ठीक है। ब्लॉग वेबसाइट जो है वो static पेज बनाती हैं क्योंकि उन पे वन टाइम डेटा जो चला जाता है वो static डेटा होता है, उसमें कोई ऐसी चीज़ें dynamic नहीं हो रही, नहीं हो रही होती। लाइक जैसे ई कॉमर्स में कोई प्रोडक्ट है कि उसके अंदर, अ, रेट जो है इंक्रीज होने, डिक्रीज हो रहे हैं या डिस्काउंट आ रहा है, तो इसके लिए dynamic पेज की ज़रूरत होती है, बट static पेज जो है build time के ऊपर जनरेट हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्लियर हो गई ये बात। अब बाय डिफॉल्ट जो है static पेज होते हैं, तो पहले हम static पेज को समझते हैं। Static पेज को हैंडल करने के लिए क्या होता है कि नेक्स्ट हमें कहता है कि जो आपने फेच, आपने ये जो फेच की कमांड चलाई है, मैं इसे ज़रा हाइड कर देता हूँ। हम प्रोडक्ट के अंदर हैं, प्रोडक्ट्स के अंदर प्रोडक्ट और प्रोडक्ट के अंदर, अंदर जो पेज डॉट टी एस एक्स है हम उसके अंदर हैं। ठीक है, तो मैं इसे ज़रा हाइड कर देता हूँ और जूम करते हैं। हमने जो फेच डेटा किया था और फेच डेटा में फेच का जो हमारा फंक्शन था, इसमें मैं इसको ज़रा सा आपको समझने के लिए इसको कट कर देता हूं और यहाँ पे कोड को ले आते हैं। ठीक है, तो वो कहता है कि यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट देना है। ठीक है, और यहाँ पे एपीआई होगी, तो मैं यहाँ पे एपीआई लगा देता हूँ। क्लियर है यहाँ तक तो? ठीक है, हमने फेच के अंदर दो पैरामीटर पास किए, एक में एपीआई है और दूसरे में एक ऑब्जेक्ट। उस ऑब्जेक्ट में नेक्स्ट कहता है कि आप लिखें नेक्स्ट और इसको एक ऑब्जेक्ट पास करें और यहां पे आ जाएगा रिवैलिडेट। रिवैलिडेट में आप जो भी टाइम पास करेंगे, इसमें मिली सेकेंड में टाइम होता है। लाइक अगर मैं यहां लिखूं 2000 तो इसका मतलब है दो सेकेंड, क्लियर। और अगर यहां पे मैं लिखूं 3000 तो इसका मतलब है तीन सेकेंड। रिवैलिडेट करें मतलब जो हमारे static पेज हैं हर तीन सेकेंड बाद उसको रिवैलिडेट करें, चेक करें कि कुछ कुछ उसमें अपडेट तो नहीं है। अगर अपडेट है तो उसको रिवैलिडेट कर दें, मतलब दोबारा से अपडेट कर दें। Static पेज को इस तरह हैंडल किया जाता है। ठीक है, चूंकि वो static होता है, बहुत कम होता है कि उसके अंदर अपडेट होती है चीजें, बट फिर भी अगर अपडेट होती है तो हर तीन सेकंड में Next.js का ये मैकेनिज्म उसे चेक करता है और रिवैलिडेट कर देता है अगर उसमें कुछ अपडेट है। तो हम इसे सेव करते हैं और देखते हैं हमारे डेटा पे कुछ फर्क पड़ा। हमारे डेटा पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ा, वो एग्जैक्ट इसी ही तरह से काम कर रहा है। तो ये हो गई हमारी static पेज की मिसाल। अब इसको हम dynamic पेज अगर बनाएं, और dynamic पेज क्या होते हैं पहले ये समझते हैं। dynamic पेज उसको कहते हैं जो ऑन रिक्वेस्ट server के पास रिक्वेस्ट जाएगी और वो जनरेट हो जाएगा। कैसे होगा वो कि पहले हम dynamic पेज को बनाने के लिए क्या करते हैं, इसी तरह से ऑब्जेक्ट पास करते हैं और ऑब्जेक्ट के अंदर लिखते हैं कैश, और कैश की जो प्रॉपर्टी है वो है नो स्टोर। अब हमारा पेज ये हो गया dynamic. अब इसमें और static static पेज में क्या फर्क है? उसमें बड़ा फर्क, सबसे बड़ा फर्क ये है कि dynamic पेज जब आप क्लिक करते हैं ऑन रिक्वेस्ट server के ऊपर ये पेज जनरेट होता है और हमारे सामने render हो जाता है और जो भी डेटाबेस में अपडेट डेटा होगा वो वहां पे शो हो जाएगा।
जबकि static पेज में इस तरह नहीं होता। उसको रिवैलिडेट करना होता है कि हर दो तीन सेकंड बाद खुद से चेक करें। अगर रिवैलिडेट नहीं करते तो वो पेज डेटाबेस को चेक नहीं करेगा, बस जैसे वो जनरेट हुआ था बिल्ड टाइम पे ऐसे ही रहेगा, चाहे पीछे से डेटाबेस अपडेट हो गया हो। ठीक है, तो डायनामिक पेज इसलिए बनाए जाते हैं। तो इसके लिए हमने एक ऑब्जेक्ट पास किया, ऑब्जेक्ट में एक प्रॉपर्टी दे दी कैश और उसकी वैल्यू है नो स्टोर। तो अब ये पेज हो गया डायनामिक। तो अब देखते हैं हमारी वेबसाइट पे क्या फर्क पड़ेगा। हम प्रोडक्ट्स के ऊपर जाते हैं। अब डायनामिक पेज में क्या होगा कि अगर फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करूंगा तो जैसे ही क्लिक करूंगा एक रिक्वेस्ट चली जाएगी server के पास कि काइंडली ये रिक्वेस्ट आई है, आप इसका dynamic पेज जनरेट करें। वो फौरन से इसे जनरेट करेंगे, करेंगे और server रिस्पॉन्स कर देगा और जो भी अपडेट, अपडेट डेटा होगा वो इस पेज में render कर देगा। लाइक मैं इस पर क्लिक करता हूँ, रिक्वेस्ट चली गई server के पास और यहाँ पे मुझे अपडेट डेटा मिल गया। चूंकि इसमें कुछ खास फर्क अभी भी हमें महसूस नहीं हो रहा क्योंकि ये लोकली चल रही है और इसमें इतना कुछ खास डेटा नहीं। लाइक इसकी मिसाल मैं ऐसे दे दूं, dynamic पेज जो होते हैं आमतौर पे ई कॉमर्स की वेबसाइट में बनाए जाते हैं कि उसके ऊपर जो प्रोडक्ट्स होती हैं उसमें कभी कोई डिस्काउंट आ रहा होता है, कभी इंक्रीज हो रहे होते हैं रेट, कभी डिक्रीज हो रहे होते हैं, कभी कोई पैकेज आ रहा होता है, कभी कोई ऑफर आ रही होती है। तो ये सब डेटाबेस से लिंक होते हैं और ये अपडेट डेटा को ही render कराना पड़ता है ताकि जो भी इसकी अपडेट वैल्यू हो या अपडेट पैकेज हो या अपडेट स्टेटस हो वो हमारी वेबसाइट के ऊपर नजर आ जाए। तो यही static पेज और dynamic पेज की है ना मिसाल थी और थ्योरी थी। आज की वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।